गुड मॉर्निंग बच्चों, अभी हम हिंदी पढ़ेंगे और हिंदी में लास्ट क्लास हमने क्या पढ़ा था? आ, हम मात्राओं के बारे में पढ़ रहे थे और आ, हमने क्या क्या पढ़ा अभी तक? आ की मात्रा, ई की मात्रा, ई की मात्रा, उ की मात्रा, ऊ की मात्रा और री की मात्रा। तो हमने ये सब मात्राओं के बारे में पढ़ा, ठीक है। तो आज हम और कुछ मात्राओं के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हम आज व्याकरण भी पढ़ेंगे। तो व्याकरण में हम क्या पढ़ेंगे बच्चों? हम भाषा के बारे में पढ़ेंगे। हम व्याकरण में भाषा के बारे में पढ़ेंगे। तो आज हम पढ़ेंगे ए की मात्रा। क्या पढ़ेंगे अभी? ए की मात्रा। ए की मात्रा का प्रयोग वर्णों के ऊपर किया जाता है तथा इसकी ध्वनि कम दबाव वाली होती है। तो ए की मात्रा का प्रयोग वर्ण के ऊपर किया जाता है तथा इसकी ध्वनि कम दबाव वाली होती है। जैसे हम लिखेंगे क और ए की मात्रा के, तो इसकी ध्वनि कम दबाव वाली होती है। फिर लिखेंगे ख, ए की मात्रा खे। तो अभी हम कुछ शब्दों को देखेंगे, कुछ ए की मात्रा वाले शब्दों को देखेंगे। पहला वाला क्या है? प, ए की मात्रा ड, पेड़। उसके बाद ज, ल, ए की मात्रा ब, ई की मात्रा जलेबी। उसके बाद क्या है? स, ए की मात्रा ब, सेब। उसके बाद क्या है? क, ए की मात्रा ल, आ की मात्रा केला।
तो बच्चों, हमने अभी ए की मात्रा के बारे में पढ़ लिया। तो अभी हम क्या पढ़ेंगे? आई की मात्रा। अभी हम पढ़ेंगे आई की मात्रा। आई की मात्रा का प्रयोग वर्ण के ऊपर किया जाता है। जैसे ए की मात्रा हम वर्णों के ऊपर लिखते हैं, वैसे ही आई की मात्रा का प्रयोग वर्ण के ऊपर किया जाता है तथा इसकी ध्वनि अधिक दबाव वाली होती है। इसकी ध्वनि अधिक दबाव वाली होती है। तो हम देखेंगे कैसे लिखना है। आई की मात्रा क, ऐ की मात्रा कई, ख, ऐ की मात्रा खई। तो अभी हम कुछ ऐ की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ेंगे और समझेंगे। तो पहला वाला क्या है? थ, ऐ की मात्रा ल, आ की मात्रा थैला, बैग, थैला। नेक्स्ट क्या है? न, ऐ की मात्रा य, आ की मात्रा नैया, बोट। और उसके बाद क्या है? ब, ऐ की मात्रा ल, ये क्या है? बेल। और उसके बाद क्या है? म, ऐ की मात्रा न, आ की मात्रा मैना, स्पैरो। ये क्या है? मैना। तो बच्चों, हमने अभी ऐ की मात्रा पढ़ा और उससे रिलेटेड कुछ शब्दों के बारे में पढ़ा। अभी हम क्या पढ़ेंगे? ये है औ की मात्रा और ओ की मात्रा, ये दो मात्रा के बारे में हम पढ़ेंगे। तो पहले ओ की मात्रा हम पढ़ेंगे। ओ की मात्रा, ओ की मात्रा का प्रयोग वर्ण के बाद किया जाता है। कैसे किया जाता है? ओ की मात्रा का प्रयोग वर्ण के बाद किया जाता है तथा इसका उच्चारण होठों को गोल करके किया जाता है। तो कैसे हम इसको उच्चारित करते हैं? होठों को गोल करके इसे उच्चारित करते हैं। तो हम देखेंगे ये है ओ की मात्रा, क। हम ओ की मात्रा लिखेंगे, ये हो गया ओ की मात्रा। तो कैसे बोलेंगे इसे? को। कैसे बोलेंगे? को। तो और एक बार लिखेंगे, ये है च। ये क्या है? च। हम अगर लिखेंगे ओ की मात्रा, ये है चो। तो ओ की मात्रा का प्रयोग वर्ण के बाद किया जाता है तथा इसका उच्चारण होठों को गोल करके किया जाता है। क्लियर? तो अभी हम कुछ शब्दों को देखेंगे। ओ की मात्रा वाले शब्द, पहला वाला क्या है? त, ओ की मात्रा, त, आ की मात्रा, तोता, त, ओ की मात्रा, त, आ की मात्रा, तोता, पैरट। नेक्स्ट क्या है? ट, ओ की मात्रा, प, ई की मात्रा। तो ये क्या हो गया? टोपी। ये क्या हो गया? टोपी। उसके बाद ज, ओ की मात्रा, क, र। ये क्या हो गया? जोकर। ज, ओ की मात्रा, क, र। ये हो गया जोकर। उसके बाद क, ओ की मात्रा, य, ल, कोयल। क, ओ की मात्रा, य, ल, कोयल। तो अभी हम, हमने क्या पढ़ा? ओ की मात्रा के बारे में पढ़ा। उसके बाद क्या आता है? औ की मात्रा। ओ की मात्रा के बाद क्या है ये? औ की मात्रा। तो औ की मात्रा का प्रयोग वर्ण के बाद किया जाता है। औ की मात्रा का प्रयोग वर्ण के बाद किया जाता है तथा इसका उच्चारण करते समय होंठ संकुचित हो जाते हैं। कैसे आप देखिए, क, औ की मात्रा, कौ। क, औ की मात्रा, कौ। ख, औ की मात्रा, खौ। तो हम ये जब बोलते हैं तो होठ संकुचित हो जाते हैं। तो फिर से बोले, औ के मात्रा का प्रयोग वर्ण के बाद किया जाता है। वर्ण के बाद हम लिख रहे हैं तथा इसका उच्चारण करते समय होठ संकुचित हो जाते हैं। क्लियर? तो अभी हम देखेंगे औ की मात्रा वाले कुछ शब्दों को। तो पहला वाला क्या है? न, औ की मात्रा, क, आ की मात्रा, ये क्या है? नौका। उसके बाद ल, औ की मात्रा, क, ई की मात्रा, लौकी, गढ़। फिर क्या है? च, औ की मात्रा, क, ई की मात्रा, चौकी। उसके बाद क्या है? ख, ई की मात्रा, ल, औ की मात्रा, न, आ की मात्रा, खिलौना। तो आप सबको ये सबका मीनिंग पता है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है मीनिंग, ठीक है। तो ये क्या है? खिलौना। अभी हम देखेंगे अंग की मात्रा। तो ये जो अंग की मात्रा उस वर्ण के ऊपर लगाई जाती है जिसके बाद उसकी ध्वनि सुनाई देती है। अंग की मात्रा उस वर्ण पर लगाई जाती है जिसके बाद इसकी ध्वनि सुनाई देती है। जैसे हम क ऊपर लगाएंगे, अंग की मात्रा कंग, र अंग की मात्रा रंग। तो अंग की मात्रा उस वर्ण के ऊपर लगाई जाती है जिसके बाद उसकी ध्वनि सुनाई देती है।
तो ये सब देखिए, कुछ अंक की मात्रा वाले कुछ शब्द। पहला वाला क्या है? प, त, अंक की मात्रा ग, पतंग। क्या है ये? पतंग। फिर नेक्स्ट क्या है? अ, अंक की मात्रा ड, आ की मात्रा। तो ये क्या है? अंडा। ये क्या है? अंडा। फिर नेक्स्ट क्या है? ई, अंक की मात्रा ज, न, इंजन। तो ये सब है अंक की मात्रा वाले शब्द। अभी हम देखेंगे विसर्ग। ये क्या है? कैसे लिखते हैं? दो बिंदु दे देते हैं हम, ठीक है? इसको बोलते हैं विसर्ग। विसर्ग का प्रयोग वर्णों के बाद किया जाता है और इसकी ध्वनि वर्ण ह के समान होती है। जैसे तह, हम लिखेंगे त विसर्ग, तह, म विसर्ग, मह। जैसे हम कुछ शब्दों को देखेंगे तो आप अच्छे से इसको समझिएगा। पहला वाला क्या है? ये है नमः, न म विसर्ग। तो ये क्या हो गया? नमः। फिर ये क्या है? द, उ की मात्रा विसर्ग, ख, ई की मात्रा दुखी। तो हमने अभी आ से अ तक मात्राओं को पढ़ा। तो जैसे कि ये सब हम रिवीजन कर रहे हैं, आप पहले पढ़ चुके हो ये सब मात्रा, तो आप सबको आता है ये सब मात्रा, ठीक है बच्चों। और अगर कुछ भी कंफ्यूजन है तो आप फिर से लिख कर ये सबको कीजिएगा, कुछ वर्ड्स लिख के प्रैक्टिस कीजिएगा। तो अभी हम पढ़ेंगे vyakaran, हम पढ़ेंगे भाषा। तो भाषा के बारे में हम पढ़ेंगे। आप कौन सी भाषा बोलते हो? तमिल, हिंदी, तेलुगु, बहुत सारे भाषा होते हैं। तो हम किसी एक भाषा से, किसी भी एक भाषा से बात करते हैं, करेक्ट? तो ये भाषा क्या होता है?
बच्चों यहाँ पे जो चित्र दिए, दिया गया है तो अब पहला चित्र देखिए, क्या है? इसमें एक कुत्ता है जो एक बच्चा को कुछ बोल के कुछ समझाना चाहता है। पहले चित्र में कुत्ता भो भो करके जो बालक है, इसका नाम अमित है। अमित को कुछ समझाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अमित समझ नहीं पा रहा है। और दूसरे चित्र में क्या हो रहा है? दूसरे चित्र में तोता बोलकर कुछ कहना कहना चाह रहा है। तोता बोलकर कुछ कहना चाह रहा है, पर वो समझा नहीं पा रहा है और बच्चे भी समझ नहीं पा रहे हैं, ठीक है? क्योंकि कुत्ता और तोता बोल नहीं सकते। तो क्यों नहीं समझ पा रहे हैं बच्चे? क्योंकि तोता और कुत्ता बोल नहीं पाते, इसीलिए बच्चे समझ नहीं पा रहे हैं। तो समझने के लिए और समझाने के लिए हमें भाषा की ज़रूरत है। भाषा के द्वारा हम अपने भाव को समझाते हैं और समझते भी हैं। तो इसीलिए भाषा हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो अभी ये चित्र में देखिए, यहाँ पर रिया एक दुकानदार से बातचीत कर रही है और वो जो भी बातचीत कर रही है वो दुकानदार को समझ में आ रहा है, ठीक है? तो इनको भाषा पता है, इसीलिए एक दूसरे के भाव को समझ रहे हैं। तो भाषा किससे कहते हैं? भाषा एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा एक दूसरे के भाव को बोलकर, पढ़कर या लिखकर समझा जाता है। तो भाषा क्या है बच्चों? भाषा एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा एक दूसरे के भाव को बोलकर, पढ़कर या लिखकर समझा जाता है। तो अभी मैं आपको बताऊंगी अपना विचार व्यक्त करने के तरीके, हम कैसे अपना विचार व्यक्त करेंगे। तो ये है विचार व्यक्त करने के तरीके। इन चित्रों को देखिए, बोलना, सुनना, पढ़ना, लिखना।
तो पहला चित्र में ये कुछ बोल रहे हैं, ठीक है? तो बोलना, हम बोलकर अपने मन की भावना को समझाते हैं। तो बोलना। और दूसरे चित्र में क्या है? ये बालक कुछ सुन रहा है। तो कोई कुछ बोल रहा है तो ये बालक कुछ सुन रहा है। जैसे मैं बोल रही हूँ, अभी मैं बोल रही हूँ और आप सुन रहे हैं, ठीक है? तो हम अपना विचार व्यक्त कर रहे हैं। तो बोलना, सुनना, उसके बाद क्या है? पढ़ना, लिखना। आप देखिए ये जो लास्ट वाला पिक्चर है, यहाँ पे आ, एक बालक कुछ लिख रहा है, कुछ में भी वो पत्र लिख रहा है, अपने दोस्त को पत्र लिख रहा है, ठीक है? तो वो पत्र लिख कर अपने मन की भावना प्रकाशित कर रहा है। और, और देखिए ये पिक्चर में जो उसके दो दोस्त है वो पढ़कर उसे समझ रहा है। जो बालक जो लिख रहा है उसे वो उसके दोस्त पढ़कर समझ रहा है। तो विचार व्यक्त करने के तरीके क्या-क्या होते हैं? बोलना, सुनना, लिखना और पढ़ना। तो जैसे पक्षी और पशुओं के भी भाषा होते हैं बच्चे बच्चों, क्योंकि वो अपने मन की भावना वैसे ही व्यक्त करते हैं। जैसे कोयल कूकता है, ठीक है, और शेर दहाड़ता है, ऐसे ही वो अपने भाषा अपने साथियों के साथ व्यक्त करते हैं। जैसे चिड़िया चहचहाती है, ठीक है, तो ये उनका भाषा व्यक्त करने के तरीका है। तो पशु पक्षियों को भी अपना भाव व्यक्त करना आता है अपने भाषा के माध्यम से, ठीक है। अभी देखिए, पहला चित्र में देखिए आप क्या देख रहे हैं? माँ बेटी को पढ़ा रही है और बेटी सुनकर समझ रही है। माँ बेटी को पढ़ा रही है और बेटी सुनकर समझ रही है। यह भाषा का मौखिक रूप है। ये भाषा का कौन सा रूप है? मौखिक रूप है। वो आ, सुनकर समझ रही है और माँ पढ़ा रही है। और जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ और आप सुन रहे हो, उसके बाद दूसरे चित्र में देखिए, नितिन पत्र लिख रहा है। यहाँ पर नितिन पत्र लिख रहा है और उसका मित्र उसे पढ़कर समझ रहा है। ये पत्र लिख रहा है और उसका मित्र उसे पढ़कर समझ रहा है। तो यह भाषा का लिखित रूप है। ये कौन सा रूप है? यह भाषा का लिखित रूप है, यानी जब हम लिख कर अपनी बात कहते हैं, तो जब हम बोलकर अपनी बात कहते हैं, यह मौखिक रूप है। और जब लिख कर बोलते हैं, लिख कर अपनी बात कहते हैं, तो ये लिखित रूप है। तो बच्चों, भाषा के दो रूप होते हैं, पहला मौखिक रूप, मौखिक भाषा, और दूसरा लिखित रूप और लिखित भाषा। मौखिक भाषा, लिखित भाषा, ये भाषा के दो रूप हैं। तो मौखिक भाषा क्या होता है बच्चों? जैसे आप बात कर रहे हो, आप कौन सी लैंग्वेज में बात करते हो? जैसे हिंदी और तेलुगु, तमिल, जो भी भाषा में हम बात करते हैं, ये मौखिक भाषा है। ठीक है, हम बोलते हैं, बोलकर समझाते हैं, अपनी भाषा में हम बोलकर समझाते हैं, ये हमारा बोली है, ये मौखिक भाषा है। ठीक है, जैसे हमारा राष्ट्रभाषा क्या है बच्चों? हिंदी है, हमारा राष्ट्रभाषा हिंदी है। और अभी लिखित भाषा, जैसे हम लिख कर समझाते हैं उसे लिखित भाषा बोलते हैं। और लिख कर समझाने के लिए लिपि की आवश्यकता होती है। जैसे हिंदी हम कैसे लिखते हैं, हिंदी का लिपि क्या है आपको पता है? हिंदी हम देवनागरी लिपि में लिखते हैं, हिंदी हम देवनागरी लिपि में लिखते हैं। तो हम लिख कर अपने मन की बात बताते हैं और समझते समझाते हैं। तो बच्चों, अभी आप ये कविता देखिए। भाषा ही विद्वान बनाती, भाषा ही सम्मान दिलाती, बिन भाषा के क्या बन पाते, पशु समान ही समझा जाते। तो ये जो भाषा है, भाषा ही विद्वान बनाती। हम भाषा को पढ़कर लिखकर विद्वान बनते हैं, बहुत कुछ जानते हैं। अगर हम भाषा जानते हैं उसके बाद ही हम बहुत सारे पढ़ेंगे और लिखेंगे और विद्वान बनेंगे।
भाषा ही सम्मान दिलाती। बच्चों, ये जो भाषा हम जैसे बोलते हैं, बोलने का तरीका होता है, हम अगर अच्छे से बोलेंगे तो जैसे बोलेंगे उससे हमारा सम्मान बढ़ता है, ठीक है? तो भाषा ही सम्मान दिलाती। बिन बिन भाषा के क्या बन पाते, पशु समान ही समझा जाते। अगर हमें भाषा नहीं आती तो हम कुछ अपना मन के भाव प्रकाश नहीं कर पाते और कुछ जान नहीं पाते, तो पशु समान ही समझा जाते। तो बच्चों, अब तक हमने क्या सीखा? बोलकर अपने मन की बात दूसरों तक पहुंचाना और दूसरों की बात सुनकर समझना ही भाषा है। बोलकर अपने मन की बात दूसरों को पहुंचाना और दूसरों की बात सुनकर समझना ही भाषा है। और भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित। भाषा के कितने रूप होते हैं? दो रूप होते हैं, वो है मौखिक और लिखित। हम बोलकर अपने मन के भाव प्रकाश करते हैं और समझाते हैं, इसे बोलते हैं मौखिक। और लिखित जो हम लिखकर समझाते हैं उसे बोलते हैं लिखित, ठीक है? तो भाषा के दो रूप क्या है? मौखिक और लिखित। और ये भी हमने पढ़ा, पशु पक्षियों की भी अपनी बोली होती है। पशु पक्षियों की भी अपनी बोली होती है। जैसे मैंने बोला कि चिड़िया चहचहाती है और शेर दहाड़ता है, वैसे पशु पक्षियों की भी अपनी बोली होती है, जिससे वे अपने भाव का आदान प्रदान करते हैं। तो बच्चों, अभी हम भाषा के बारे में हमने पढ़ा और हमने कुछ मात्राओं को भी रिवाइज किया। तो आपको एक worksheet दिया जाएगा, आप वो worksheet कीजिएगा और नेक्स्ट क्लास हम और कुछ नया पढ़ेंगे। धन्यवाद बच्चों।